सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप पा सकें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Samsung A21s के Android 12 based one UI 4 update के बारे में कि कब तक हमें Samsung A21s में जो Android 12 based one UI 4 का अपडेट है वो देखने को मिलने वाला है। सारी जानकारी आज के इस वीडियो के अंदर मैं देने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 85 लाइक, पचासी लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, A21s जो है वो out of the box Android 10 के साथ लॉन्च हुआ था और इसमें हमें android 11 का अपडेट मिला जो कि फर्स्ट एंड्रॉयड अपडेट था। और इसके बाद सैमसंग इसमें android 12 का भी अपडेट देने वाला है क्योंकि A21s में हमें दो मेजर OS update देखने को मिलने वाले हैं। तो android 12 का अपडेट हमें जो है android 12 की अपडेट लिस्ट के अकॉर्डिंग जो है वो जून में मिलने वाला है, लेकिन जून से पहले ही हमें जो अपडेट है वो मिल सकता है क्योंकि जो A21s है इसमें जो प्रोसेसर यूज किया गया है वो है एक्सिनोस 850 का प्रोसेसर। और इसी प्रोसेसर के साथ सैमसंग ने रिसेंटली अपना एक स्मार्टफोन लॉन्च किया है जो कि है सैमसंग A13। उसमें हमें एक्सिनोस 850 का ही प्रोसेसर देखने को मिलता है और उस डिवाइस में हमें out of the box Android 12 देखने को मिलता है। तो सैमसंग जो है वो जल्द ही android 12 की टेस्टिंग A21s में स्टार्ट करने वाला है और प्रोसेसर सेम होने के कारण सैमसंग को टेस्टिंग में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो हमें जो अपडेट है वो मई के स्टार्टिंग में देखने को मिल सकता है A21s में। बाकी देखते हैं सैमसंग फ्यूचर में क्या करता है और भी अगर कोई न्यूज आती है या फिर अपडेट आता है तो आपको मेरे चैनल पे इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।